कि शूपरभाद बच्चो प्यारे बच्चो कल हमने बाल माहा भारत कथा का पार्थ नंबर च्यार विदूर का अद्धिन किया था मुझे आसा है आपने उसे ध्यान से सुना होगा तो उसकी बुख्य बाते हैं उने अपनी नोट बुक में नोट भी किया होगा तो प्यारे बच्चो क्या पढ़ा था कल हमने कि विदूर जे अमबाली का की जो दासी थी उनके पुत्तर थे वो बहुत विदूर थे और उनके बच्चपन का नाम धरम देव था भीशंपिता महानेवने प्राजा धरित राष्टर का मुख्य परधान मंतरी निक्ट किया गया था सब उन्हें प्यार से काका कहते थे वो बहुत समझदार सांथ सभाव के थे उनकी बातों को सब मानते थे और विदूर निती तो बच्चो आज विविसव परसीद है उनकी कुछ नीतियां थी जिनने लोग आज भी मानते है तो प्यारे बच्चो हमारे अध्याय का नाम क्या है विदूर विदूर और उसके जो मुख्य जो परसन उतर बनते हैं आज हम उनका अध्यान करेंगे और आप सब उसे ध्यान से सुनेंगे और जो शी मुख्य बाते हैं उन्हें नोट करेंगे और याद भी करेंगे तो प्यारे बच्चो सबसे पहले खालिस्तान है नमबर एक पे विदूर के बच्चपन का नाम डैस था विदूर के बच्चपन का नाम डैस था विदूर के बच्चपन का नाम धरम देव था क्या नाम था बच्चो धरम देव द्रीत राष्टर ने युदिष्टिर को डैस खेलने के लिए बुलाया द्रीत राष्टर ने युदिष्टिर को जुवा खेलने के लिए बुलाया तो प्यारे बचो द्रीत राष्टर ने क्यों बलाया था क्योंकि उन पे द्रियोधन ने दबाव डाला तो उनको द्रियोधन की बात को मानना पड़ा और उन उजिश्टिर को जुवा खेलने के लिए आमतरित करना पड़ा तो प्यारे बच्चों सबने इस बात से मना किया था विदूर जी ने भी जुवा खेलने से मना किया था लेकिन द्रियोधन कुछ और ही चाहता था वो चाहता था कि पांड़ों को यहां से निकाल दिया जाए या उनको मार दिया जाए तो इसी वज़े से वो हमेसा कोई न कोई शर्य अंतरस्ता रहता था पांड़ों के खिलाप तो अगला खालिशनान क्या बच्छो धर्म सास्तर धर्म सास्तर ततरादनीती में डैस का ग्यान अथा था किसका ग्यान अथा था बच्छो झालिशना था भीप ग। झाल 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 झाल